Hello dear students, welcome to Takshashila YouTube channel. This is Kangna Premlani and today I am going to explain third part of lesson number 2 of standard 8th. The name of our lesson is Children at Work. अब तक की स्टोरी में जो हमने पढ़ा था वो ये था कि वेलू नाम का एक 11 साल का लड़का होता है जो कि अपने घर से भाग आता है और चेन्नई प्लेटफॉर्म पे आके रुकता है, जहां उसे एक जया नाम की लड़की मिलती है जो उसकी मदद करती है खाना अरेंज करने में। वो दोनों एक शादी के मंडप के बाहर आके खड़े होते हैं। वहाँ से जया उसके लिए खाना अरेंज करती है जो कचरे का ढेर होता है उसमें से। वेलू पहले थोड़ा हिचकिचाता है लेकिन भूख के मारे उसे वो चीज़ खानी पड़ती है। फिर जया अपने घर की तरफ जाना शुरू करती है क्योंकि उसके पास एक थैला होता है जो कि पूरी तरह से भर चुका होता है। वो अपने घर पे उस भरे हुए थैले को छोड़कर नया थैला लाने चाहती है, इसलिए वो अपने घर की तरफ जाती है। वेलू भी उसके पीछे पीछे उसके साथ चलता है। यहाँ तक हमने पार्ट टू में पढ़ा था। अब आगे क्या होता है, let's see in part third. Jaya and Velu walked along the roads for half an hour until they came to a bridge across a dirty trickle of water. We are in Triplicane now. See, that is Buckingham Canal, said Jaya. Velu और जया लगभग आधे घंटे तक चलने के बाद एक ब्रिज पे आते हैं जो कि गंदे से नाले के ऊपर बना होता है। जया वेलू को कहती है कि देखो ये बकिंघम कैनाल है। जो वेलू होता है वो उधर देखता है। वेलू स्टेट, वेलू कैनाल की तरफ देखता है। This was a canal, ये क्या कैनाल है? Near some puddles of water was a row of the strangest huts he had ever seen. उस नाले के पास में ही झोपड़ियों की कतार बनी हुई थी। झोपड़ियाँ तो वेलू ने खैर पहले देख रखी थी क्योंकि उसके विलेज में भी झोपड़ियाँ ही थी रहने के लिए। They were built out of all sorts of things, लेकिन वो जो झोपड़ियाँ थी, जो हट्स थी, वो कुछ अलग चीज़ों की बनी हुई थी और वो चीज़ें जो थी वो ये थी metal sheets, tyres, bricks, wood and plastic. They stood crookedly and looked as if they would fall any moment. वो जो झोपड़ियाँ बनी हुई थी कुछ अलग तरह से बनी हुई थी, कुछ टेढ़ी बनी हुई थी, मानो उनको देखने से ऐसे लगता था कि जैसे अभी ही गिर पड़ेंगी। Is this where you live? These houses are strange, said Velu. Velu Jaya से कहता है कि ये वो जगह जहाँ तुम रहती हो, ये तो घर जो है वो कुछ अजीब तरह के हैं। In our village the houses are made of mud and palm leaves. Velu से बताता है कि मेरे गांव में जो हट है वो मड और पाम लीव्स के बने हुए हैं। Jaya went around to one of the hut and dumped her sack outside. Then she picked up an empty one.
जया अपने हट के तरफ जाती है, बाहर अपना भरा हुआ सेक रखती है और अंदर से खाली ले आती है। Let's go. और वेलू के पास आके कहती है चलो। She turn to Velu and gave him a shove. At least help me now. वो उसे कहती कि मेरे साथ चलो, उसे थोड़ा धक्का देते हुए कहती है, शोव यानी पुश करते हुए कहती है, और कम से कम थोड़ी तो मेरी मदद करो। Here wear these and come with me. यहाँ लो ये और पहनो और चलो मेरे साथ। She threw him a pair of old shoes without laces and pushed a sack and stick into his hands. Jaya उसकी तरफ एक पुराने जूतों की जोड़ी फेंकते हुए जो कि बिना लेस के होते हैं और एक थैला और एक लकड़ी उसे हाथ में देते हुए कहती है कि चलो। वेलू वॉज कंफ्यूज्ड। वेलू थोड़ा सा कंफ्यूज होता है। What work did she want him to do with these things? उसे समझ में नहीं आता है कि जया आखिर उससे इन सब चीज़ों के द्वारा कौन सा काम करवाना चाहती है। The only work he had ever done was on the land owner's farm, weeding and taking cows out to graze. क्योंकि वेलू के पास जो एक्सपीरियंस होता है वो तो सिर्फ गायों को चढ़ा चराने का और वीड्स को निकालने का, वीड्स यानी unwanted plants. Are there any farms in the city? He asked Jaya. Velu Jaya से पूछता है क्या तुम्हारे शहर में, क्या इस शहर में कोई फार्म है? She laughed and thumped her stick on the ground. Farms? Jaya हंसते हुए और अपनी स्टिक को ग्राउंड पे पटकते हुए कहती है farms? There are no farmers here, we are rag pickers. वो उसे बताती है कि यहाँ पे कोई भी फार्मर नहीं है, हम सब रैग पिकर्स हैं। रैग पिकर्स कचरा उठाने वाले। Rag pickers, see my sack full of things I collected. Velu कहता है रैग पिकर्स, तो जया कहती है कि देखो मेरा बैग, देखो मेरा थैला जो कि चीज़ों से भरा हुआ है जिनको कि मैंने इकट्ठा की है। Collected from where? Asked Velu. Velu से पूछता है जमा की है कहाँ से? From rubbish bins, where else. कचरे के ढेर में से, कचरे के डब्बे में से, और कहाँ से? Then after you collect rubbish, Velu had never heard of such a thing. तुम कचरा इकट्ठा करती हो, वेलू ने इस तरह का काम पहले कभी सुना नहीं होता है। A blockhead, it is not any rubbish. Jaya उसे कहती है ए ब्लॉकहेड, ए पागल, ब्लॉकहेड मीन्स पागल, ये कोई कचरा नहीं है। Only paper, plastic, glass, such things. We sell it to Jambazaar Jaggu. हम पेपर, प्लास्टिक, ग्लास ये सब इकट्ठा करके जग्गू कबाड़ी को बेचते हैं।
Velu was puzzled. Velu थोड़ा सा पजल हो जाता है। He had heard of people throwing away rubbish, क्योंकि उसने लोगों को कचरा फेंकते हुए सुना होता है। But why would anyone want to buy rubbish, लेकिन उसको ये समझ नहीं आता है कि कचरा फेंकने की जगह कोई इंसान उसे खरीद क्यों सकता है, खरीदता क्यों है, क्यों खरीदना चाहता है। Who is Jam Bazaar Jaggu, वो पूछता है कि जग्गू कबाड़ी कौन है। Why is he buying all this, वो उसे ये भी पूछता है कि वो ये सब कचरा क्यों खरीदता है। You think he buys it for show, Jaya उसे कहती है तुम क्या सोचती हो कि वो ये सब दिखाने के लिए खरीदता है। He sells it to a factory, वो इस कचरे को फैक्ट्री में बेच देता है। Come on, I don't have time to waste like you. Jaya Velu से कहती कि चलो मेरे पास तुम्हारी तरह वेस्ट करने के लिए टाइम नहीं है। Velu did not move, Velu वहाँ से हिलता भी नहीं है। He hadn't run away and come to this new place to dig through garbage bins. उस ये सोचता है कि वो अपने घर से इसलिए तो भागकर नहीं आया था कि नई जगह पे जाके कचरा इकट्ठा करने का काम करेगा। Jaya poked at him with her stick. Jaya उसे अपनी लकड़ी से थोड़ा ऐसे मारते हुए कहती है, लुक here, she shouted, वो चिल्लाती है यहाँ देखो। If someone gets there before us we don't get anything. वो उसे कहती है कि अगर हमसे पहले किसी और ने ये सब ले लिया तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। Don't just stand there posing big hero, एक हीरो की तरह पोज बना के वहाँ खड़े मत रहो। I am trying to help you, मैं तो तुम्हारी मदद करने की कोशिश कर रही हूँ। Who filled your stomach today, आज तुम्हारा पेट किसने भरा। Velu scratched his head and sighed. Velu अपने सिर को खुजलाते हुए उसकी तरफ देखता है। I will do it for now, he thought, until I find a better job. वो ये सोचता है कि जब तक कि उसे और कोई दूसरी अच्छी नौकरी नहीं मिल जाती तब तक वो इस काम को करेगा। Okay friends, thanks to all. I hope you all can understand the lesson.